Hello guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, जो हमने पिछले क्लास में पढ़ा था उसी को ही आज हम कंटिन्यू पढ़ेंगे, ठीक है। मतलब Order ranking based puzzle, ठीक है। Order ranking पे बेस्ड हम PUZZLE पढ़ रहे थे पिछली क्लास में, ठीक है। पिछली क्लास का वीडियो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे जाकर देख लेना। पिछली क्लास में मैंने आप लोगों को पूरी बेसिक बातें बता दी थी कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है, कितने मार्क्स तक के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, किस किस पैटर्न पे बन सकता है, इसकी जब ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो मैक्सिमम कितने मार्क्स तक का पूछा जा सकता है, ठीक है। प्री में पूछा जाएगा, मेंस में पूछा जाएगा। मैंने सारी बातें वहाँ पे डिस्कस कर दी थी और हम लोगों ने तीन क्वेश्चन सॉल्व किया था, ठीक है। तो अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसे जाकर देख लेना, ठीक है। आज भी हम इस क्लास को आगे बढ़ाएंगे, ठीक है, और आज भी इसके हम तीन क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। ये तीन क्वेश्चन पिछले तीन क्वेश्चन से थोड़े अलग टाइप के हैं। हम जब क्वेश्चन पढ़ेंगे तो आप लोग को बेहतर वो समझ आ जाएगा, ठीक है। तो अब बिना किसी देरी के हम चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन ये रहा हिंदी पे, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। अब चलते हैं हम अपने इंग्लिश के क्वेश्चन की तरफ। इंग्लिश पे ये रहा, ठीक है। क्या बोल रहा है क्वेश्चन को हम पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। बिल्कुल वही तरीका अपनाएंगे जैसे मैंने आप लोगों को सिखाया PUZZLE सॉल्व करने के लिए, ठीक है। एक एक लाइन पढ़ते जाएंगे, जैसा बोलते जाएगा वैसा करते जाएंगे, ठीक है। फिर जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन बचती उससे हम क्या करते हैं, उसको फिक्स करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। आज भी हम बिल्कुल वैसा ही करेंगे, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। क्या बोल रहा है, देयर आर सिक्स पर्सन्स, ठीक है, छः बंदे हैं। कौन कौन से हैं, P Q R S T और यू, ठीक है, ये छः बंदे हैं। Each of them has a different weight, सभी का वजन क्या है, अलग अलग है, ठीक है। तो हम क्या कर लेते हैं, सबसे भारी वाला व्यक्ति कहाँ जाता है, सबसे ऊपर पे, और सबसे हल्का वाला कहाँ जाएगा, सबसे नीचे पे, जैसे कि मैंने आप लोग को बता रखा है, ठीक है। सबसे ज़्यादा वाला ऊपर, सबसे कम वाला नीचे। तो हम यहाँ पे छः सर्कल बना लेते हैं, ठीक है, जिस पे हम इनको बैठाएंगे, ठीक है। ये छः छः व्यक्ति थे तो हमने छः के लिए क्या बना लिया, छः सर्कल बना लिया, ठीक है। अब जैसे जैसा ये बोलेगा हम उस हिसाब से इनके वजन को अरेंज करते जाएंगे, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, आगे पढ़ते हैं हम। S weighs more than only P and R, ठीक है। एस क्या है, केवल पी और आर से ही भारी है। ये तो हुआ पहला तरीके से बोलने का तरीका, ठीक है। मतलब एस क्या है, केवल, इसने एक वर्ड यूज़ किया है ओनली, ठीक है। मतलब एस केवल पी और आर से ही भारी है। दूसरे शब्दों में मैं इसे कैसे बोल सकती हूँ, एस केवल पी और आर से भारी है, दूसरे शब्दों में क्या हो जाएगा, बाकी सबसे क्या है, ये हल्का है। मतलब एस के नीचे ही पी आर आएंगे, उसके बाद इनके नीचे और कोई भी नहीं आ सकता, ठीक है। तो एस कहाँ पे आ जाना चाहिए, यहाँ पे, क्योंकि इसके नीचे ही यहाँ पी आएगा तो यहाँ आर, यहाँ आर आएगा तो यहाँ P, ठीक है। इस लाइन का मतलब समझ में आया, इस लाइन से हमने क्या किया, हमारा तीन सर्कल क्या हो गया, अरेंज हो गया, ठीक है। एस किसमें आ गया, नीचे से थर्ड नंबर पे, और नीचे वाले दो पी और आर के लिए फिक्स हो चुके हैं, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, आगे पढ़ते हैं हम। Q weighs less than only T, फिर यहाँ पे एक वर्ड यूज हो गया ओनली, ठीक है, फिर यहाँ पे वर्ड यूज हो गया ओनली, ठीक है। अब क्या बोल रहा है ये, Q weighs less than only T, मतलब क्यू क्या है, केवल टी से ही कम वजन है, बाकी सबसे, दूसरे शब्दों में क्या हो गया इसका मतलब, बाकी सबसे क्या है, ज़्यादा है, ठीक है। मतलब क्यू के ऊपर ही टी आएगा, इनके ऊपर और कोई नहीं आ सकता, ठीक है भाई, इनके ऊपर और कोई नहीं आ सकता। ये समझ में आया ना, Q weighs less than only T, केवल टी से ही इसका वजन कम है, तो दूसरे शब्दों में क्या हो गया, बाकी सबसे क्यू का वजन क्या है, ज़्यादा है, मतलब टी के नीचे क्यू आएगा, इनके ऊपर और कोई नहीं आ सकता भाई। तो हम क्या करेंगे, टी यहाँ पे ले लेंगे, क्यू यहाँ पे ले लेंगे, ठीक है। देख रहे हैं ना आप कि एक ओनली वर्ड से हमारा कितना कुछ अरेंज हो जा रहा है, ठीक है। अगर ओनली लिखा नहीं रहता तो ये सब क्या रहता, कहीं पे भी फिक्स हो जाता, हमें नहीं पता रहता, ठीक है। तो एक एक वर्ड PUZZLE सॉल्व करते समय बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इससे हमें ये समझ आ गया, ठीक है। और क्या बोल रहा है आगे, P does not weigh the least, मतलब पी कहाँ नहीं आना है, सबसे नीचे पे पी नहीं आना है, ठीक है। सबसे नीचे पे ये पी नहीं आएगा तो पी नहीं आएगा तो कौन आ जाएगा, आर। तो जब आर यहाँ पे फिक्स हो चुका है तो यहाँ पे आर आएगा क्या, नहीं, यहाँ पे कौन हो जाएगा, पी फिक्स हो गया, ठीक है। इतना तो हो गया। अब बचा कौन, देखो एक ही प्लेस बची थर्ड हाईएस्ट के लिए, ठीक है, मतलब जो सबसे ज़्यादा भारी है तीसरा, ठीक है, उसके लिए एक ही प्लेस बची है ये वाली। यहाँ पे कौन आ जाएगा, पी क्यू हो चुका है, आर एस हो चुका है, टी हो चुका है, यू, यू बचा तो यू आ गया यहाँ पे। तो ये तो हमारे बंदे क्या हो गए, फिक्स हो गए। सबसे भारी कौन है, टी है, और सबसे हल्का कौन है, आर है, ठीक है। और क्या बोल रहा है आगे, the one who stand at the second place, second place यहाँ भी हो सकता है, ये वाली प्लेस और ये वाली भी, हमें अभी नहीं पता ऊपर से बोल रहा है कि नीचे से बोल रहा है, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है, when arrange in descending order. देखो अब इसने बता दिया descending order of their weight, descending मतलब घटते क्रम में, ठीक है, डिसेंडिंग मतलब घटते क्रम में, मतलब सबसे भारी वाला अगर पहले आया तो उससे हल्का नीचे, उससे हल्का नीचे, ठीक है, मतलब घटते क्रम में जिसका ज़्यादा सबसे वजन है, ठीक है, सबसे ज़्यादा वजन वाले से अगर मैं जाऊं तो दूसरे नंबर वाले का क्या वजन है बोल रहा है, एटी फाइव के जी, मतलब दूसरा सबसे ज़्यादा वजन किसका है, क्यू का, तो क्यू का वेट कितना आ गया, एटी फाइव के जी। तो हम इसे लिख लेते हैं यहाँ पे कि क्यू का वेट आ गया हमारा एटी फाइव के जी, ठीक है, यहाँ पे हमने लिख लिया एटी फाइव के जी। और क्या बोल रहा है, आर वेज फिफ्टी फाइव के जी, मतलब आर का वेट कितना आ गया, फिफ्टी फाइव के जी। तो ये हमारी PUZZLE सॉल्व हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि कितने कम टाइम पे हमने इसे सॉल्व कर लिया, ठीक है। बिल्कुल इसी लेवल का एग्जाम में पूछा जाता है और ये आएगा तो आप इसे आसानी से एक से डेढ़ मिनट में सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। ये समझ आया, ऐसी मैं उम्मीद करती हूँ, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने दूसरे क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन ये रहा हिंदी पे, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। अब चलते हैं हम अपने इंग्लिश के क्वेश्चन की तरफ। इंग्लिश पे ये रहा, क्या बोल रहा है क्वेश्चन, अब पढ़ते हैं हम। एमंग फाइव फ्रेंड्स, अब यहाँ पे छः बंदे नहीं है, पांच लोग हैं, ठीक है, पांच दोस्त हैं। कौन कौन से दोस्त हैं, एम एन ओ पी और क्यू, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले पांच सर्कल बना लेते हैं इन लोगों को बैठाने के लिए, ठीक है। ऐसे पांच बॉक्स हमने अरेंज कर लिया। अभी क्या बोल रहा है देखो, each got a different percentage of marks in the class tenth examination, मतलब कक्षा दसवीं की जो परीक्षा थी उसमें इन लोग को क्या हुए हैं, अलग अलग परसेंट मिले हैं, ठीक है। फिर से हम वैसे ही जमाएंगे, सबसे ज़्यादा परसेंट सबसे ऊपर आ जाएगा, सबसे कम परसेंट सबसे नीचे आ जाएगा, ठीक है। अब क्या बोल रहा है पढ़ते हैं हम, ठीक है, सबसे ज़्यादा वाला ऊपर, सबसे कम वाला नीचे। अब क्या बोल रहा है, P scored more than N, P क्या है, एन से ज़्यादा स्कोर करता है, ठीक है, ओनली एन नहीं बोल रहा है यहाँ पे, ठीक है, पी एन से ज़्यादा स्कोर करता है, कहीं पे भी हो सकता है, हमें नहीं पता, ठीक है। पी एन से ज़्यादा स्कोर करता है बट लेस देन क्यू, पर क्यू से क्या है, पी कम स्कोर करता है, हमें नहीं पता कहाँ पे आएगा, पर क्यू पी एन ही अरेंज होंगे है, ठीक है। मान लो क्यू यहाँ पे आ गया तो पी यहाँ पे भी आ सकता है, यहाँ पे भी आ सकता है, यहाँ पे भी, हमें नहीं पता, एन कहीं पे भी आ सकता है, हमें नहीं पता, ठीक है। मतलब क्यू पी और एन ऐसे ही जमेंगे, हमें नहीं पता कि इनके बीच में कोई बैठेगा या नहीं बैठेगा, क्योंकि यहाँ पे ओनली शब्द नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है देखो, ये हो गया यहाँ तक का। अब क्या बोल रहा है, एन स्कोर्ड एटी परसेंट। अब मुझे पता चल गया एन कितना स्कोर करता है, एटी परसेंट, ठीक है, एन एटी परसेंट पाता है। और क्या बोल रहा है, the one who score the minimum marks, मतलब जो जो क्या है, जो सबसे कम मार्क्स मिलता है जिसको, मिनिमम मतलब ये वाला, ये वाला सबसे ज़्यादा है मैक्सिमम, तो मिनिमम ये वाला, ठीक है, जिसको सबसे कम मार्क्स मिलता है वो कितना मारा है, सेवेंटी फाइव परसेंट। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं, इसे मिल रहा है सेवेंटी फाइव परसेंट। तो हमने क्या लिख लिया, सेवेंटी फाइव परसेंट वाला सबसे कम मार्क्स होता है, ठीक है। यहाँ तक की बात समझ में आई। और आगे क्या बोल रहा है, and the one who score the highest score ninety seven percent. अब जो सबसे ज़्यादा मार्क्स लाता है, हाईएस्ट मार्क्स, ठीक है, उसको कितने मिलते हैं, नाइन्टी सेवन मार्क्स। मतलब यहाँ पे जो हाईएस्ट वाला है, मतलब इसको कितने मिल गए, नाइन्टी सेवन मार्क्स, ठीक है, इसको मिल गए नाइन्टी सेवन मार्क्स, ठीक है। यहाँ तक की बात समझ में आई। अब बोल रहा है O scored more than only M. अब फिर यहाँ पे एक वर्ड यूज़ हो गया ओनली, ठीक है, ये ओ और एम के लिए यूज़ हुआ है, ठीक है। क्या बोल रहा है, O scored more than only M, केवल एम से ही ये क्या है, ज़्यादा मार्क्स स्कोर करता है, ठीक है। ओ क्या है, केवल एम से ही ज़्यादा मार्क्स स्कोर करता है, ठीक है। दूसरे शब्दों में, पहले शब्द में क्या हो गया, इसने क्या बोल रहा है देखो, इसने डायरेक्टली बोल दिया कि O scored more than only M, केवल एम से ही ओ क्या है, स्कोर ज़्यादा करता है। तो मैं इसे और क्या समझ सकती हूँ, केवल एम से ही ज़्यादा है, मतलब बाकी सभी से क्या है, ये कम स्कोर करता है, ठीक है। तो कैसे आ जाएगा, ओ, ओ के नीचे एम, ओ क्या है, केवल एम से ही ज़्यादा स्कोर कर रहा है, ठीक है, इसका बोलना सही हो गया। तो इसे मैं क्या समझ सकती हूँ, और बाकी सबसे इसका मतलब कम स्कोर कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे ओनली वर्ड दिया हुआ है, ठीक है। ये बात समझ में आई।
ये हो गया। अब देखो क्यू पी एन है, ठीक है, क्यू पी एन के लिए कैसी प्लेस बची, ये तीन ही प्लेस बची है क्यू पी एन, तो ये क्या होंगे, ऐसे ही अरेंज हो जाएंगे, मतलब क्यू नाइन्टी सेवन परसेंट, पी यहाँ पे, एन यहाँ पे, एन एटी परसेंट, ठीक है। अब आप लोगों से क्वेश्चन, ये तो हमारा क्या हो गया, पूरा अरेंज हो चुका है, ठीक है, ये क्या हो गया हमारा पूरा अरेंज हो चुका है। अब ये किस तरीके से इस पे क्वेश्चन पूछ सकता है, मान लो इसने पूछा कि पी का स्कोर कितना हो सकता है, ठीक है, हो सकता है मतलब ये ऑप्शन दे देगा eighty two percent, seventy two percent, thirty six percent, ninety nine percent, ऐसा करके, ठीक है। तो हम क्या लगाएंगे, एटी टू परसेंट। क्यों लगाएंगे, संभवतः इसका कितना आ सकता है, हो सकता है अस्सी और संतानवे के बीच में ही आना है, तो अस्सी और संतानवे के बीच में केवल एटी टू है, तो एटी टू ही आ सकता है अगर ये इस तरीके से क्वेश्चन पूछता है तो, ठीक है। ये हो सकता है एटी फोर दे दे, हो सकता है एटी एट दे दे, हो सकता है नाइन्टी टू दे दे, हमें नहीं पता, बस इतना पता है कि अस्सी से संतानवे के बीच में ही आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसके क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। ये PUZZLE भी समझ आ गया कि परसेंट वाला किस तरीके से हमें बनाना है, ठीक है। अब चलते हैं एक दूसरे क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये रहा हिंदी पे, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। अब चलते हैं हम अपने इंग्लिश के क्वेश्चन की तरफ। इंग्लिश पे ये रहा, ठीक है। अब हम इसे पढ़ना स्टार्ट करते हैं। क्या बोल रहा है, देयर आर फाइव फ्रेंड्स, फिर कितने लोगों की बात हो गई, पांच लोगों की, ठीक है। ए बी सी डी और ई, पांच दोस्त हैं, ठीक है, A B C D E. क्या बोल रहा है, each of them has a different height and weight. अब देखो अभी तक तो हम केवल सिंगल ही पढ़ते आ रहे थे ऐसे, ठीक है। यहाँ पे इसने क्या बोल दिया कि एक तो इनकी हाइट है अलग अलग, दूसरा क्या है इनका वेट है अलग अलग, ठीक है। तो अब हमें हाइट भी अरेंज करना है, हम अब हमें वेट भी अरेंज करना है, तो मुझे कितना कॉलम बनाना पड़ेगा, दो, ठीक है। एक रहेगा हमारा हाइट का ये और एक रहेगा हमारा वेट का, ठीक है। ये रहा, पांच व्यक्ति बनाना है, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। वैसे यहाँ पे भी एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, ये पांच व्यक्ति बन गए। हाइट वाली इन्फॉर्मेशन को हम यहाँ पे लिख लेंगे, वेट वाली इन्फॉर्मेशन को हम यहाँ पे लिख लेंगे, ठीक है। इस तरीके के क्वेश्चन को हमें ऐसे ही सॉल्व करना है। क्या बोल रहा है, पढ़ते हैं अब हम। C weighs more than B और ई। देखो सी का वेट, वेट की बात हो रही है, भारी, सी वेज बोल रहा है मतलब भारी ये बोल रहा है, तो वेट तरफ आएगा। सी का वेट क्या है, मोर देन है किससे, बी और ई से, ठीक है। बी और ई से सी क्या है, भारी है। कितना भारी है हमें नहीं पता, ठीक है। केवल बी और ई से भारी बोला गया नहीं बोला है, मतलब हमें नहीं पता कुछ भी, ठीक है। तो यहाँ पे हो सकता है कोई व्यक्ति आ जाए, हो सकता है कोई भी ना आए, हमें नहीं पता, पर इतना पता है सी क्या है, बी और ई से तो भारी है, ठीक है। बट स्मॉलर देन, अब किसकी बात हो गई, स्मॉलर जो वर्ड है वो आपका वेट से रिलेटेड है कि हाइट से, तो डेफिनेटली हाइट से रिलेटेड है, ठीक है। लंबा और छोटा, ठीक है, टॉलर स्मॉलर, ठीक है। ये क्या बोल रहा है कि C weighs more than B E इतना हो गया, but smaller than B. B से क्या है, छोटा है, मतलब बी आएगा, बी के नीचे ही क्या आ जाएगा, सी आएगा। हमें नहीं पता तुरंत आएगा कि कैसे आएगा, ठीक है, हमें नहीं पता। यहाँ तक की बात समझ में आई, हमें नहीं पता कि बी क्या है, सी क्या है, बी के तुरंत नीचे आएगा या कैसे आएगा, हमें नहीं पता, पर इतना पता है बी क्या है, सी से ऊपर ही आएगा, ठीक है। यहाँ तक की बात क्लियर है कि नहीं। वेट को हमने इस तरफ लिख लिया, हाइट का हमने इस तरफ लिख लिया, ठीक है। अभी तक की इन्फॉर्मेशन से सिर्फ हमें इतना ही पता चला, ठीक है। एक तो वेट का पता चल गया कि सी क्या है, बी ई से भारी है, और एक हाइट का पता चल गया कि सी क्या है, बी से छोटा है, ठीक है। और क्या बोल रहा है, डी इज़ टॉलेस्ट पर्सन। अब मुझे पता चल गया टॉलेस्ट मतलब हाइट से रिलेटेड है और टॉलेस्ट मतलब सबसे ज़्यादा लंबा, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा लंबा पे कौन आ गया, डी, हमने डी को फिक्स कर लिया, ठीक है। और क्या बोल रहा है, एंड ए इज़ हैवीएस्ट। अब हैवी किससे रिलेटेड है, वेट से रिलेटेड है, तो मतलब सबसे ज़्यादा भारी कौन है, ए है, तो हमने ए को यहाँ पे लिख लिया, ठीक है। ए सबसे ज़्यादा हैवीएस्ट है, ठीक है, ए यहाँ पे आ गया, ठीक है। डी और ए, डी क्या है सबसे ज़्यादा लंबा है और ए क्या है सबसे ज़्यादा भारी है, ठीक है, यहाँ तक का हो गया। और क्या बोल रहा है, A is taller than only E. अब देखो टॉलर फिर किससे रिलेटेड हो गया, हाइट से। अब यहाँ पे फिर वर्ड यूज हो गया ओनली, ठीक है। A is taller than only E मतलब केवल ई से ही लंबा है ए, मतलब बाकी सभी से क्या है, छोटा है, मतलब ई यहाँ पे आ गया, ए यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो A is taller than only E, केवल ई से ही लंबा है ए, मतलब बाकी सभी से क्या है, ये छोटा है, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन हो गई। अब क्या बोल रहा है आगे, C is the third heaviest person. Heaviest मतलब वेट से रिलेटेड। अब सी क्या है, तीसरा सबसे भारी व्यक्ति, पहला तो ए है, दूसरा हमें पता नहीं, तीसरा कौन आ गया, सी आ गया, ठीक है। देखो इतनी इन्फॉर्मेशन से हमने ऐसा ऐसा फिक्स कर लिया, ठीक है। ये सी था, सॉरी ये सी था, ये क्या हो गई, ये वाली इन्फॉर्मेशन हमारी यूज़ हो चुकी है, ठीक है, ए ई वाली। अब देखो बी के नीचे ही सी आना है, तो हाइट वाले में तो बी सी के लिए दो ही प्लेस बची है, मतलब बी के नीचे सी तुरंत आ गया, ठीक है। मतलब ये क्या हो गया हमारा फिक्स हो चुका है, ठीक है। ये क्या हो गया हमारा फिक्स हो गया। अब आते हैं वेट की तरफ, ठीक है। अब आते हैं हम वेट की तरफ। वेट पे क्या बोल रहा है, देखो सी के नीचे ही कौन आना है, बी और ई। बी अगर यहाँ पे आ गया तो ई यहाँ पे, ठीक है, ई यहाँ पे आ गया तो बी यहाँ पे, हमें नहीं पता इस इंफॉर्मेशन से, ठीक है। इतनी इन्फॉर्मेशन को तो हमने यूज़ कर लिया। अब कौन बचा है, एक ही प्लेस बची है यहाँ पे, वो किसकी है, A B C D, D की बची है तो डी यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब देखो ये क्या हो गया, ये हमारी PUZZLE सॉल्व हो चुकी है, ठीक है। ये PUZZLE हमारी सॉल्व हो चुकी है। अब यहाँ पे दो फ्लक्चुअल चल रहे हैं, बी ई और बी, हमें नहीं पता कि कैसा अरेंज होगा, ठीक है। जितनी इन्फॉर्मेशन थी उससे हमने इस PUZZLE को ऐसे सॉल्व कर लिया। ये दोनों हमारे फ्लक्चुअल ही चलेंगे, ठीक है, क्योंकि हमें कुछ भी इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन नहीं दी हुई है, ठीक है। तो ये समझ आ चुका होगा, ऐसी मैं उम्मीद करती हूँ कि हाइट और वेट वाला क्वेश्चन आएगा तो दो कॉलम बनेंगे हमारे, ठीक है, एक हाइट का बनेगा एक वेट का बनेगा। वेट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हम वेट की तरफ लिखेंगे और हाइट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन को हम हाइट की तरफ लिखेंगे, ताकि हमको क्वेश्चन सॉल्व करते समय किसी भी प्रकार की दिक्कत का सामना नहीं करना पड़े, ठीक है। अब हम सेशन को यहाँ पे एंड अप करते हैं। कल फिर मुलाकात होगी एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.